अगर आपके पास google adsense का अकाउंट है और आप ये सोच रहे हैं कि हम autoads को यूज़ करें या फिर manual ads को, किसमें हमें ज़्यादा फायदा होगा, टेम्पलेट के डिज़ाइन में क्या इफेक्ट पड़ेगा, google adsense का जो autoads है उसके अंदर ऐसी कौन सी खास बातें हैं, उससे क्या नुकसान होने वाला है, या फिर manual ads को यूज़ करने में फ़ायदा है, आज इन्हीं क्वेश्चंस के मैं आपको आंसर देने वाला हूं। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और उससे पहले मैं हमेशा की तरह एक बात बोलूँगा, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और वेलकम है आपका techno vedant चैनल में। सबसे पहला पॉइंट टेम्पलेट डिज़ाइन। मैं दोनों के कंपैरिजन आपको बताता रहूंगा जिससे आपके लिए समझना बहुत ईजी होगा। अगर आप autoads को एक्टिवेट करते हैं अपनी वेबसाइट में, blogger है या फिर wordpress में, जो आपका टेम्पलेट का डिज़ाइन है उसके अंदर कभी भी कहीं पे भी एड्स शो करने लग जाएगी। कभी वो हेडर पे आ जाएगी, कभी फुटर में आ जाएगी, कभी साइड बार में आएगी और कभी आर्टिकल के बीच में आएगी या फिर आर्टिकल के ऊपर या नीचे। इससे आपका जो टेम्पलेट का डिज़ाइन है उसके अंदर इफेक्ट पड़ सकता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने ऊपर अपना जो हेडर है उसमें आपने अपनी वेबसाइट का नाम लिखा है। एग्जाम्पल पे मेरी वेबसाइट का नाम है techno vedant, और techno vedant जिस तरह का मेरा टेम्पलेट है उसी के अंदर techno vedant बिल्कुल फिट आ गया। और जब मैं रिफ्रेश करता हूँ और उसी के ऊपर अगर ऐड आ जाएगी जो दिखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। ये थोड़ा सा माइनस पॉइंट है। और manual ads के अंदर आप एक जगह फिक्स कर सकते हैं टेम्पलेट का, जहाँ जहाँ ऑप्शंस होगी आप वहीं वहीं अपनी google adsense की एड्स को वहाँ पे प्लेस कर सकते हैं, जिससे वो वहाँ पे फिक्स हो जाएगी और आपके टेम्पलेट के डिज़ाइन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो autoads इस चीज़ में आपको थोड़ा सा परेशान करेगा। सेकंड पॉइंट है जो कोड को पेस्ट करना होता है, google adsense के कोड को जो पेस्ट करना होता है उसकी टेंशन खत्म हो जाती है। जब भी आप कोई आर्टिकल लिखते हो, वैसे तो बहुत सारे प्लगइन्स आ चुके हैं पर blogger के अंदर प्लगइन नहीं होता। Blogger में आपको मैनुअली खुद एड्स को पेस्ट करना पड़ेगा। पर अगर आप autoads को एक्टिवेट कर दोगे तो गूगल अपनी तरफ से उसका जो ऑटोमेटिक इंटेलिजेंस है, एआई है, वो ऑटोमेटिकली एड्स को आपके आर्टिकल में पेस्ट करता रहेगा, उसकी पोजीशन वो अपने आप सेट कर देगा। पर मैनुअली आपको खुद करनी पड़ेगी। अगर आप wordpress यूज़ करते हैं तो उसमें एक प्लगइन आता है, उस प्लगइन की हेल्प से आप ऑटोमेटिक आप एरिया सेलेक्ट करके अपने google adsense के कोड को पेस्ट कर दोगे तो आपके हर आर्टिकल में, हर पेज में उसी पोजीशन में वो एड्स आने लग जाएगी। उसके लिए मैं ये वीडियो भी बना चुका हूँ, चाहे तो आप इसको देख सकते हैं। पर autoads में आपको मैनुअली ऐड बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा। Blogger में आपको autoads में ऑटोमेटिक एड्स तो प्लेसमेंट मिल जाएगी, पर आपको उधर मैनुअली करना पड़ेगा। तो इस चीज़ में फ्रेंड्स autoads थोड़े नंबर ले जाता है क्योंकि आपको कोड पेस्ट करने की टेंशन नहीं रहेगी Blogger के लिए। wordpress में ये चीज़ फिर भी थोड़ी ईजी है। थर्ड पॉइंट आता है सीपीसी, किसमें आपको ज़्यादा कमाई होगी, autoads में या फिर manual ads में।
गूगल का जो autoads है फ्रेंड्स वो बहुत इंटेलिजेंट है, वो जज कर लेता है कि आपका जो टेम्पलेट का डिज़ाइन है वो किस तरह का है, आपका जो आर्टिकल है वो कितना बड़ा है और आपके आर्टिकल में कहाँ पे वो ऐड देनी चाहिए। तो अगर आपका आर्टिकल सात आठ सौ वर्ड्स का है तो फ्रेंड्स वो ऑटोमेटिकली उसमें दो या तीन एड्स अपने आप पेस्ट कर देगा। और हमें मैनुअली में थोड़ा लालच रहता है कि यार हमने हज़ार वर्ड्स के आसपास का आर्टिकल लिखा है तो इसमें एड्स भर देते हैं, छः सात एड्स लगा देते हैं। तो यहाँ जाके थोड़ा सा नुकसान हो जाता है। मैं आपको थोड़ा खुल के समझा देता हूँ। जब भी आप अपनी वेबसाइट बनाते हैं blogger या wordpress में जो एड्स होती है उसको आप ज़्यादा ऊपर रखें, हेडर में रखें, जब आपका आर्टिकल स्टार्ट होता है उसके ऊपर रखें। साइड बार में इतना वैल्यू नहीं करता। अगर मोबाइल से आपकी वेबसाइट को ओपन करा जा रहा है तो साइड बार में जो एड्स होती है, जब मोबाइल को कोई स्क्रॉल करेगा तो वही ऐड नीचे आएगी, पर पीसी Laptop में इस चीज़ का बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। अगर आप मैनुअली एड्स लगा रहे हैं, हेडर में लगाएंगे, मेन मेन्यू के आसपास आप ऐड क्रिएट कर रहे हैं, आपका जो आर्टिकल है उसके ऊपर ऐड लगा रहे हैं, साइड बार में ऐड लगा रहे हैं, तो जितनी भी ऊपर एड्स होती है फ्रेंड्स उसका बेनिफिट, उसका सीपीसी हमेशा ज़्यादा अच्छा मिलता है। क्योंकि जब हमारी वेबसाइट में कोई विजिट करता है, हो सकता है वो पूरी पोस्ट रीड ना करे, नीचे तक ना जाए, तो ऊपर ऊपर उसे ऐड दिखेगी, जितनी ऊपर ऐड दिखेगी उतने ज़्यादा इंप्रेशन आएंगे और क्लिक के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हो सकता है वो आपका आर्टिकल पढ़ रहा है और उसे लास्ट तक ना पढ़े और जो नीचे आपकी एड्स है उसमें क्लिक्स हो ही ना, तो इसलिए जो नीचे वाली फुटर वाली एड्स होती है फ्रेंड्स उसमें सीपीसी हमेशा कम होता है। और autoads, गूगल का ऑटोमेटिक जो इंटेलिजेंस है वो अपने आप समझ लेता है कि किस समय कहाँ ऐड दिखानी चाहिए। कहीं की बार आपकी एड्स नीचे की तरफ आएगी, ऊपर नहीं आएगी, तो उससे आपके सीपीसी में इफेक्ट पड़ जाता है। ये मैं autoads के बारे में बता रहा हूँ। autoads में ऊपर ऐड आई नहीं, नीचे आई और उतना नीचे तक आपका जो व्यूअर है वो गया ही नहीं, तो ना तो आपकी ऐड में क्लिक आए, ना ही इतने ज़्यादा अच्छे इंप्रेशंस आएंगे। तो आपकी एड्स में क्लिक आएंगे नहीं तो उससे अर्निंग नहीं होगी। इसलिए काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम आती है कि जब हम autoads को एक्टिवेट करते हैं तो हमारी अर्निंग उससे बहुत कम हो जाती है। तो बेटर है क्यों ना हम manualads लगा लें, कम से कम अर्निंग तो अच्छी होती है। उसका रीज़न ही यही होता है, manualads में आप अपनी पोजीशन सेट कर सकते हैं कि आपको ऐड कहाँ पे प्लेस करनी है। और google adsense की autoads के कुछ एल्गोरिदम होते हैं जिसे आप मैं कोई भी नहीं समझ सकता। अगर किसी को थोड़ा समझ भी आ जाए, कोई उसे क्रैक भी कर ले, तो बहुत जल्दी गूगल उसे अपडेट कर देता है, क्योंकि गूगल भी नहीं चाहता उसके एल्गोरिदम को कोई क्रैक कर सके, उसे कोई समझ पाए, नहीं तो सामने वाले के लिए वो बहुत बेनिफिशियल चीज़ होगी। तो इसलिए एल्गोरिदम को समझना तो बहुत मुश्किल होता है, जब तक आप उसे समझोगे जब तक वो चेंज हो जाएगी। तो इसलिए फ्रेंड्स अगर आप autoads लगाना चाहते हैं तो उसमें आपको पूरा डिपेंड रहना पड़ेगा गूगल के ऊपर कि कहाँ वो ऐड प्लेस कर रहा है और उसके बाद आपकी कमाई कैसे और कितनी होगी, तो वो आपको गूगल के ऊपर ही डिपेंड रहना पड़ेगा। पर जब आप manualads लगाओगे तो उसमें आपको पता है ऊपर ऊपर आपने एड्स लगा रखी है और ऐसा नहीं कि आपने एड्स से पूरा भर देना है, कंटेंट से ज़्यादा एड्स नहीं होनी चाहिए। 500 वर्ड्स का आपने आर्टिकल लिखा है और उसके अंदर 5-6 आपने एड्स लगा दी, ये चीज़ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। 500-600 वर्ड का आर्टिकल लिख रहे हैं, अप्रूवल मिला हुआ है, एक या दो ऐड लगाओ, जितनी कम एड्स होगी सीपीसी उतना अच्छा मिलेगा। ज़्यादा एड से भर दोगे, कंटेंट से ज़्यादा ऐड भर दोगे तो सीपीसी भी अच्छा नहीं मिलेगा, प्लस आपका जो google adsense का अकाउंट है वो खतरे में भी आ सकता है। तो इस चीज़ का आपने ज़रूर ध्यान रखना है। बाकी डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप किसको प्रेफर करते हैं। पर्सनली मैं यही बोलूँगा कि manualads को यूज़ करो। हो सकता है आने वाले टाइम में गूगल एड्स के जो autoads है वो थोड़ी और इंटेलिजेंट हो जाए, जिससे उसी में हमें ज़्यादा प्रॉफिट हो। पर इस टाइम में मैं खुद manualads को ही यूज़ करता हूँ। बाकी डिसीजन लेना आपका काम है। आई होप आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।